ओम स्यंति बाबा जो हम से बहुत प्यार करता है न केवल प्यार करता है लेकिन वो हमें बहुत सक्तिसाली बनाता है यही उसका प्यार है वो हमें कदम कदम पर गाइड करता है यही उसका प्यार है हम भी यदि उससे प्यार करते हैं तो उसकी आज्याओं का पालन अवस्य करेंगे प्यार केवल कहने की बात नहीं प्यार प्रक्तिकल होना चाहिए तो बाबा, हम सभी को बहुत महान बना रहे हैं हमें पूरवज बना देते हैं हमें याद दिला देते हैं तुम पूरवज आत्मय हो तुम विश्व कल्यान कारी हो तुम्हारी ब्रक्ति के द्वारा वायू मंदल बनता है तुम्हारे वाइब्रेशन्स बहुत बड़े-बड़े काम करते हैं इसलिए तुम अपनी जिम्मेदारियों को पहचानो तुम साधारन नहीं हो तुम अलवेले नहीं हो सकते तुम सोए नहीं रह सकते तुम व्यारत की उलजनों में जीवन नहीं बिता सकते तुम महान हो तुम्हे विश्व का कल्यान करना है अनेक दुखी आत्मयं प्यासी नजरों से तुम्हारी यो निहारती हैं कब हमारे इसरे प्रगट होंगे हमें दुखों से मुख्त करेंगे अनेक समस्याओं में उलजी और तरफ की हुई आत्मयं तुमारी और प्यासी नजरों से देखती हैं कब ये हमें समस्याओं से मुख्त करें पहचाने अपनी responsibilities को और जिनको बहुत बड़ी जिनमेदारी है वो एक-एक सेकिंड को और एक-एक संकल्प को value देंगे हमारा एक-एक सेकिंड वर्सों के समान और हमारा एक-एक संकल्प बहुत ही मुल्यवान है तो हम अपने संकल्प की सक्ती को पहचान कर स्वयम को महान संकल्पों में इस्थित करें हम इस रस्ती के आधार हैं हम जहान के नूर हैं ये जहान हमसे ही रोसन है अगर हम इस जहान में ना होते तो ये जहान कब का वीरान बन गया होता अपनी purity के, अपनी महान स्थिती के महत्व को सामने रखें इस संसार में हमारी उपस्थिती ही संसार के लिए बहुत कल्यानकारी है हम हैं तो जग है, हमारी स्थिती आधान मूर्थ है सुरस्थि की स्थिती की तो सोचेंगे हम क्या कर रहे हैं, attention दें, हमें सब को योग के वाइबरेसंस देने हैं बाबा भी हमें कर्मयोगी निरंतर योगी देखना चाहता है ताकि हमारे वाइबरेसंस संसार का लिए बहुत कर दें तो क्या हम इस चीज के लिए जागरित हैं या हम चुचोटी बातों में स्वयम को उल्जा देते हैं, चुचोटी बातों के चिंतन से अपने महान चिंतन को डाउन करते रहते हैं, याद रहे हमारा चिंतन जितना महान होगा हमारी स्थिते भी उतनी महान होगी और चिंतन महान होता है इस्वरिय ग्यान की स्टडी से और स्वेश्ट स्वमान से तो आईए हाज हम सारा भिन इस महान चिंतन में रहेंगे मैं आरहार मोड तुद्धार मोड तात्मा हूँ मेरी ओजन सार प्यासे नजरों से निहार रहा है मुझे अब वो कारिये कर लेने हैं जिनके लिए बाबा ने मुझे सुन्दर जीवन प्रदान किया है मुझे वो सब कारिये करने हैं जिसके लिए बाबा ने मुझे शक्तियां प्रदान की हैं तो आज इस अंसार को साक्से हो कर देखेंगे कि ये पांच जार साल का खेल पूरा हो रहा है सभी ने अपना अपना पाट बजाया सभी सत्यूग से उतरते उतरते दीरे दीरे अवंत में आ गए हैं अब ये खेल पूर्ण हो रहा है और हम सवात्माएं सब कुछ छोड़ कर दे छोड़ कर अब चली जाएंगी अपने धाम अपने को जाता हुआ देखें और बैठ जाएं अपनी श्यानती धाम में श्यानती सागर के पास ओम श्यानती